Hi guys and welcome back to my blog. I hope you all are doing well. So now without wasting any time, let's get straight to the topic. तो आज का टॉपिक है हमारा traction control system. आज मैं बताऊंगा कि traction control system फ़ायदेमंद है नहीं है, या फिर इसका यूज़ क्या है और इसका क्या-क्या हम फ़ायदा उठा सकते हैं ऑफ रोडिंग करते वक्त। तो आज मैं इस वीडियो का इंट्रो पार्ट भी घर से ही शूट कर रहा हूँ, क्योंकि जहाँ मैंने क्लिप शूट की है वहाँ पे मैं ये पार्ट शूट नहीं कर सकता था, काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ थी। तो मैं क्लिप पहले से ही शूट करके रख चुका हूँ। अब आप क्लिप देखिएगा, थोड़ा सा मैं उसके बारे में बता देता हूँ पहले।
तो आप ये स्पेस देख पा रहे होंगे कि इस स्पेस में एलिवेशन काफ़ी ज़्यादा है, कैमरे में देखने में इतना पता नहीं चलेगा। ये वाला स्पॉट देखिए, यहाँ पर टायर बहुत ज़्यादा स्पिन हो रहा था, तो ये वो वाला स्पॉट है। आपको अभी वीडियो में आगे देखकर पता चल जाएगा कि ये कौन सा स्पॉट है, मैं कौन से स्पॉट की बात कर रहा हूँ। बाकी आप एलिवेशन देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा है, रियलिटी में काफ़ी ज़्यादा एलिवेशन था। यहाँ पे कार का नॉर्मली चढ़ना काफ़ी मुश्किल था, कैमरे में इतना विजिबल नहीं है। ये आप टायर ट्रेड के निशान देख पा रहे होंगे, काफ़ी इजीली विजिबल हैं। और ये स्पॉट कुछ ऐसे हैं जहाँ पर टायर ने काफ़ी ज़्यादा स्पिन किया है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये तो सबसे बड़ा स्पॉट है ही, यहाँ पे सबसे ज़्यादा स्पिन किया है। अब जो लेफ्ट वाला टायर है उसका आप मार्क यहाँ पर देख सकते हैं, इतना स्पिन हुआ है यहाँ पर कि ब्लैक ब्लैक मार्क भी आ गया है। अब ये वाला सबसे फर्स्ट स्पॉट है जहाँ पर टायर काफ़ी फ्रीली स्पिन हो रहे थे, traction नहीं मिल पा रहा था। इसके ऊपर एक और पॉइंट है और एक सबसे टॉप पर पॉइंट है जहाँ पर traction बिल्कुल नहीं मिल पा रहा था।
तो अभी आप लोग लोकेशन तो देख चुके होंगे, लोकेशन किस तरीके की थी। इस लोकेशन पर एलिवेशन बहुत ज़्यादा था, मतलब चढ़ाई जो है काफ़ी ज़्यादा थी, मतलब नॉर्मल चढ़ाई नहीं थी जो हर गाड़ी climb कर सकती है। अगर हमारी गाड़ी के पास traction control नहीं होता तो जहां से हम ट्राई कर रहे थे वहां से तो गाड़ी नहीं चढ़ पाती, क्योंकि मैं कई बार ट्राई कर चुका था इस जगह से चढ़ाने के लिए, लेकिन हमारी गाड़ी के पहिए स्पिन हो रहे थे, फ्रीली स्पिन हो रहे थे, traction नहीं मिल पा रहा था विदाउट traction control, तो गाड़ी हमारी climb नहीं कर पा रही थी। तो एलिवेशन कुछ इस तरीके का नहीं था, इस तरीके का एलिवेशन था लगभग, जो आप इसका स्लोप देख रहे हैं इस तरीके का एलिवेशन था, तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था। बाकी मैं इस क्लिप को शूट कर चुका हूँ, पहले आप ये क्लिप देख लीजिए, उसके बाद मैं थोड़ा सा आपको समझाऊंगा कि traction control किस तरीके से वर्क करता है।
टायर पे कैमरा लगा दिया है, एक, एक लगा दिया है हमने राइट टायर पे कैमरा। अभी मैं traction control को ऑफ कर लेता हूँ। देखिए आइकन आ गया है स्क्रीन पर। अब हम ट्राई करते हैं traction control off करके climb करने की इस वाली हिल को। हिल कह लीजिए या चढ़ाई कह लीजिए, कुछ भी कह सकते हैं आप। तो यहाँ तो चढ़नी मुश्किल है with traction control off. Momentum के साथ ट्राई कर लेते हैं एक बार थोड़ा सा।
नहीं चढ़ रही है, traction control off होने के बाद में मोमेंटम के साथ नहीं चढ़ रही है हमारी कार। अब हम क्या करते हैं, traction control को ऑन कर देते हैं दोबारा से। अब जब traction control वर्क होगा यानी कि एंगेज होगा तो यहाँ पर वो वाली लाइट जो भी जल रही थी वो ब्लिंक करना शुरू कर देगी। तो थोड़ा सा ट्रैफिक क्लियर हो जाने देते हैं, फिर ट्राई करते हैं। पहले नॉर्मल ट्राई करेंगे, फिर थोड़ा मोमेंटम के साथ ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये बार बार ब्लिंक हो रहा है। जब traction control वर्क कर रहा है तो ये ब्लिंक हो रहा है। अब थोड़ा सा मोमेंटम में ट्राई करते हैं हम लोग ऊपर क्लाइंब करने की। देखिए वहाँ पे एक गड्ढा बन चुका है, अगर आपको दिख पा रहा हो तो। अब थोड़ा मोमेंटम में ट्राई करेंगे, जैसे हमने traction control off करके ट्राई किया था।
अब आप देख पा रहे होंगे कि राइट टायर traction ना मिलने की वजह से फ्री स्पिन हो रहा है, बट लेफ्ट टायर के पास traction है एंड उसका फ़ायदा उठा के traction control system ने राइट टायर की पावर लेफ्ट टायर में ट्रांसफ़र कर दी और लेफ्ट टायर ने पूरी पावर होने की वजह से कार को ईजिली पुल कर लिया।
अब आप पूरी क्लिप देख चुके हैं, कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि कैसी लगी ये वाली क्लिप। अब बात आती है कि traction control किस तरीके से वर्क किया इस क्लिप में, वो मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ। देखिए लोकेशन इसी तरीके की थी, उससे आपको काम चलाना पड़ेगा। प्लीज़ कमेंट में ये मत कहिएगा कि ये किस तरीके की लोकेशन थी या कैसे था, यहाँ पर तो ये हो जाता वो हो जाता, क्योंकि traction control टेस्ट करने के लिए कोई स्पेशल फैसिलिटी तो बनी हुई नहीं है कि मैं वहाँ पर जाकर traction control शूट कर लूँ, कैसे वर्क करता है या कैसे नहीं करता। तो अब बात करते हैं कि traction control यहाँ पर हमारा किस तरीके से वर्क किया। आपने अभी पिछली वाली क्लिप में देखा कि राइट वाला जो टायर था वो फ्रीली मूव कर रहा था, मूव करे जा रहा था, स्पिन हो रहा था अपनी जगह पर, क्योंकि उसे traction नहीं मिल पा रहा था। उसकी जमीन से जो फ्रिक्शन था वो बिल्कुल खत्म हो चुका था मिट्टी होने की वजह से, तो वो फ्रीली मूव कर रहा था। अब इस वाले टायर की जो पावर थी वो वेस्ट जा रही थी, तो traction control की वजह से, traction control system होने की वजह से कंप्यूटर ने क्या किया, इस टायर की जो पावर वेस्ट जा रही थी बिना बात के ही, क्योंकि उससे हम गाड़ी मूव तो करवा नहीं पा रहे थे आगे, सिर्फ फ्रीली स्पिन हो रही थी, कंप्यूटर ने उस टायर की सारी पावर लेफ्ट टायर को ट्रांसफर कर दी, क्योंकि लेफ्ट टायर के पास में traction था बट इनफ पावर नहीं थी कि वो अकेला ही पूरी गाड़ी को पुल कर सके। लेकिन जब राइट टायर की पावर लेफ्ट टायर में ट्रांसफर हो गई तो लेफ्ट टायर के पास डबल पावर हो गई और उस डबल पावर की मदद से लेफ्ट टायर ने पूरी गाड़ी को पुल कर लिया, वो जैसा कि आप अभी क्लिप में देख चुके हैं।
अब traction control जब हमारा ऑफ था तो उसमें इस वाले लेफ्ट वाले टायर के पास में सिर्फ अपनी पावर थी, राइट वाले टायर के पास अपनी पावर थी जो कि वेस्ट जा रही थी। तो लेफ्ट टायर के पास इतनी पावर नहीं थी कि वो पूरी गाड़ी को पुल कर ले, इस वजह से गाड़ी वहां पर नहीं चढ़ पाई, स्लोली भी नहीं चढ़ पाई और थोड़ा मोमेंटम से ट्राई किया वो भी नहीं चढ़ पाई। traction control में ये वाला हमारा पॉसिबल हो चुका था क्योंकि traction control system की वजह से जो सारी पावर थी वो एक तरफ भेज दी गई थी जिधर की तरफ traction था। तो अब वक्त आता है हमारे एक भाई की न्यू कार को शो करने का। इन्होंने भी व्हाइट कलर की इकोस्पोर्ट परचेज की है, तो आप इनकी कार का फोटो स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन आयुष भाई को। इनका एक यूट्यूब चैनल भी है, वो आप जाकर देख सकते हैं, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये अपने चैनल पर कथा डालते हैं सारे भगवान से रिलेटेड, तो अगर आपको उसमें इंटरेस्ट है तो जाइए सब्सक्राइब करिए और इनका चैनल वॉच कीजिए। अगर आप भी चाहते हैं कि मैं अपने चैनल पर आपकी कार का फोटो डालूं तो आप मुझे नीचे व्हाट्सएप की लिंक दी हुई है मैंने ग्रुप की, उस पर अपना कार का फोटो मुझे सेंड कर सकते हैं और मैं अपनी आने वाली वीडियोस में वो फोटो डाल सकता हूं। तो इस वाली वीडियो में इतना ही था। अगर आपने पूरी वीडियो देखी है तो उसके लिए बहुत बहुत thank you. मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care and peace out.